दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, अब मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए नहीं लगाना होगा कार्यालय का चक्कर, ईमेल या रजिस्ट्री डाक से भेजा जाएगा आपका घर। जी हां, बिहार के लोगों को अब मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए कार्यालय का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। उन्हें घर बैठे अपने परिजनों के मृत्यु प्रमाण पत्र मिल जाएगा। इसकी बिहार सरकार ने व्यवस्था कर दी है। अब मृत्यु प्रमाण पत्र ईमेल या निबंधित डाक से भेज दिया जाएगा। इसको लेकर सरकार ने आदेश जारी कर दिया है। आदेश के प्रति सभी नगर आयुक्त, नगर परिषद और नगर पंचायत को भेज दिया गया है। अगली बड़ी खबर, देश में अब तक सबसे कम संक्रमण दर बिहार में, रिकवरी दर में सिर्फ दिल्ली और महाराष्ट्र आगे। जी हां, कोरोना की दूसरी लहर पूरे देश में लगातार कहर बरपा रही है। लॉकडाउन के बाद कई राज्यों में हालत सुधर रहे हैं, लेकिन अभी भी चिंता की स्थिति बनी हुई है। अगर हम कोरोना की दूसरी लहर की बात करें तो कई राज्यों में संक्रमण दर पंद्रह प्रतिशत से ऊपर जा चुकी है। बिहार में भी संक्रमण दर तीस अप्रैल को सोलह प्रतिशत से अधिक हो गई थी, जो अब धीरे धीरे नीचे आ रही है। मगर जब हम कोरोना की शुरुआत से ऊपर तक यानी बीते वर्षों के आंकड़े को मिलाकर तुलना करते हैं तो बिहार की संक्रमण दर देश भर में सबसे कम है। केंद्र सरकार की रिपोर्ट के अनुसार बिहार में संक्रमण दर मात्र दो दशमलव तीन प्रतिशत है, जो देश भर में सबसे कम है। अगली बड़ी खबर, बिहार में लगेगी हवा से ऑक्सीजन बनाने वाली नौ मशीनें, प्रति मिनट सात हजार लीटर का होगा उत्पादन। जी हां, राज्य के मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में हवा से ऑक्सीजन उत्पादन करने वाली मशीनें लगाई जाएगी। राज्य के सभी नौ मेडिकल में स्थापित होने वाली हवा से ऑक्सीजन तैयार करने वाली प्रेशर स्विंग एड्सपोर्जन मशीन से प्रति मिनट सात हजार लीटर ऑक्सीजन का उत्पादन किया जाएगा। केंद्र सरकार जिन क्षमता की मशीनों की स्थापना की तैयारी की गई है उसमें पटना मेडिकल कॉलेज अस्पताल में पाँच सौ लीटर प्रति मिनट, नालंदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल पटना में आठ सौ लीटर प्रति मिनट, श्री कृष्ण मेडिकल कॉलेज अस्पताल मुजफ्फरपुर में एक हज़ार लीटर प्रति मिनट वाली मशीन शामिल है। तो दूसरी तरफ दरभंगा मेडिकल कॉलेज अस्पताल दरभंगा में आठ सौ लीटर प्रति मिनट, जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल भागलपुर में आठ सौ लीटर प्रति मिनट, अनुग्रह नारायण मेडिकल कॉलेज अस्पताल गया में आठ सौ लीटर प्रति मिनट वाली मशीन शामिल है।
बड़ी खबर, बिहार में मुख्यमंत्री उद्यमी योजना का बदलेगा नियम, अब परिवार के एक ही व्यक्ति को मिलेगा लाभ। जी हाँ, मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति जनजाति अति पिछड़ा वर्ग उद्यमी योजना के तहत सूक्ष्म एवं लघु उद्योग स्थापित करने के लिए नियम तय किए गए हैं। योजना का लाभ परिवार के एक ही व्यक्ति को दिया जाएगा। संयुक्त परिवार केवल एक दफा ही इस योजना का लाभ उठा सकेगा। जारी संकल्प के मुताबिक बिहार को लगता है कि इस योजना में कोई फेरबदल करना जरूरी है तो वह अलग से इसके लिए निर्देश जारी कर सकता है। इस योजना के लिए आवेदन वर्ष की प्रथम तिमाही के दौरान ऑनलाइन आवेदन मांगे जाएंगे। इसके अलावा उद्योग विभाग ने वित्तीय सहायता देने के लिए प्रक्रिया निर्धारित कर दी है। अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार का नया आदेश, अब इतने दिनों के अंतराल पर लगेगी कोविशील्ड की दूसरी डोज। बिहार समेत देश भर में जारी कोरोना वैक्सीनेशन के बीच राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार ने नया आदेश जारी किया है। समिति की ओर से जारी आदेश के अनुसार अब कोविशील्ड के दोनों डोज के बीच 12 से 16 हफ्तों का अंतराल रखा जाएगा। इससे पहले 7 से 8 हफ्तों के अंतराल पर वैक्सीन की दोनों डोज दी जा रही थी। बड़ी खबर, 12 जून को बिहार में दस्तक देगा मानसून, आज से बढ़ेगा तापमान। जी हाँ, बिहार में दक्षिण पश्चिम मानसून 12 जून को दस्तक दे सकता है। एक तरह से यह अपने सामान्य समय पर होगा। पूर्वी बिहार से बिहार में प्रवेश करने के साथ यह पूरे प्रदेश में फैलेगा। आईएमडी मानसून के संबंध में एक पूर्वानुमान शुक्रवार को जारी किया है। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक पिछले साल मानसून को 5 जून के आसपास बिहार में ऑन सेट होना था, लेकिन वह 12 जून के आसपास बिहार आया था। बिहार के लिए यह एक अच्छी सूचना है कि इस बार मानसून समय पर दस्तक देगा। आईएमडी की जानकारी के मुताबिक इस बार केरल में मानसून 31 मई को दस्तक देगा। कम से कम एक दिन पहले या 4 दिन देरी से इसकी भी दस्तक संभव है। बड़ी खबर, कोरोना की तीसरी लहर और होगी खतरनाक, बिहार के साढ़े तीन करोड़ युवा और बच्चे हो सकते हैं बीमार। जी हाँ, कोरोना वायरस की मौजूदा दूसरी लहर युवाओं पर तेजी से वार कर रही है। वहीं तीसरी लहर में बच्चों पर भी इसका असर पड़ने की आशंका जताई जा रही है। पटना सहित पूरे बिहार के करीब 12 करोड़ से अधिक चिन्हित आबादी में से 18 से कम आयु वर्ग के करीब साढ़े तीन करोड़ बच्चे और किशोर हैं। राहत की बात यह है कि इस आबादी पर पहली और दूसरी लहर के दौरान असर कम रहा है। इस साल मार्च में अब तक आए करीब 8 लाख संक्रमितों में से 0 से 14 वर्ष आयु के बच्चे 2.7% यानी करीब पच्चीस हजार संक्रमित हुए हैं। बड़ी खबर, बिहार में मिले सिर्फ 7,336 केस, लेकिन नहीं घट रहा है मौत का आंकड़ा। आज फिर 73 मरीजों ने तोड़ा दम। जी हाँ, बिहार में लॉकडाउन लगाने का काफी फायदा हो रहा है। सरकार का दावा है कि लॉकडाउन के कारण कोरोना की चेन टूटी है। कोरोना मरीजों की संख्या में भारी गिरावट देखी जा रही है।
शनिवार यानी पिछले 24 घंटे में राज्य सरकार की ओर से जारी ताजा आंकड़े के मुताबिक प्रदेश में सिर्फ 7,336 पॉजिटिव केस ही मिले हैं, जबकि कल एक बार फिर से लगभग दोगुने मरीज कोरोना से ठीक हुए। एक बार फिर से राजधानी पटना में सबसे ज्यादा 1202 नए मामले सामने आए हैं।
ए
राजधानी पटना के अलावा प्रदेश के पांच जिलों में 300 से अधिक मामले सामने आए हैं। समस्तीपुर में तीन सौ बिरानवे, भागलपुर में तीन सौ इकसठ, मधुबनी में तीन सौ साठ, वैशाली में तीन सौ तिरपन और बेगूसराय में तीन सौ चौंतीस मरीज मिले हैं। अगली बड़ी खबर, पटना एम्स में होगा बच्चों पर कोवैक्सीन का ट्रायल, भारत बायोटेक ने दी अनुमति, इस महीने के अंत से होगी शुरुआत। जी हां, एक बड़ी खबर सामने आई है, बहुत जल्द बच्चों के लिए भी कोरोना वैक्सीन बाजार में उपलब्ध होगा, जिसके लिए ट्रायल की शुरुआत होने जा रही है।
जी
पटना एम्स को भी बच्चों पर वैक्सीन ट्रायल की अनुमति मिल गई है। वैक्सीन बनाने वाली भारत बायोटेक कंपनी ने पटना एम्स को मंजूरी दे दी है। मंजूरी मिलने के साथ ही पटना में भी बच्चों पर वैक्सीन ट्रायल की शुरुआत होगी। पटना एम्स के नोडल अधिकारी डॉक्टर संजीव ने इसकी पुष्टि करते हुए बताया कि इस माह के अंत तक दो से 18 साल के बच्चों पर वैक्सीन का ट्रायल की शुरुआत की जाएगी, जिसके लिए सारी तैयारी चल रही है। इसके साथ ही उन्होंने 1000 से 2000 बच्चों पर ट्रायल करने की बात कही है। बड़ी खबर, किसान सम्मान योजना के नाम पर फर्जीवाड़ा करने वालों पर सख्ती, केंद्र सरकार अब करेगी वसूली। जी हां, भोजपुर जिले में प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना में फर्जीवाड़ा का खुलासा हुआ है। इस योजना के अंतर्गत जिले के एक लाख इकहत्तर हजार सात सौ तैंतालीस किसान लाभार्थी है, जिनमें से तीन हजार फर्जी किसानों को चिन्हित किया गया है। ये किसान योजना का लाभ लेते हुए पैसे ले रहे थे। अब ऐसे किसानों को भारत सरकार ने राशि लौटाने का सख्त निर्देश दिया है।
आप
आपको बता दें कि फर्जी किसानों ने प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के तहत बारह हजार और छह हजार रुपये तक का लाभ लिया है, जिन्हें भारत सरकार के कृषि विभाग की सख्ती के बाद राशि लौटानी पड़ेगी। सूचना के बाद भी राशि नहीं लौटाने वालों के खिलाफ कृषि विभाग एफआईआर दर्ज करने की कार्रवाई कर सकता है। अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री मोदी ने गांवों में घर घर कोरोना टेस्टिंग का दिया निर्देश, कहा टीकाकरण अभियान को किया जाए तेज। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को देश भर में कोविड 19 के कारण हालात और कोरोना वैक्सीनेशन की प्रगति की समीक्षा के लिए एक महत्वपूर्ण बैठक की। बैठक में प्रधानमंत्री ने देश में जारी वैक्सीनेशन अभियान से जुड़े तमाम मसलों पर चर्चा की और टीकाकरण व कोविड टेस्टिंग की प्रक्रिया में और तेजी लाने को कहा है। साथ ही केंद्र की ओर से भेजे गए वेंटिलेटर जिन राज्यों में अब तक इस्तेमाल नहीं किए गए हैं, उन्हें तुरंत इंस्टॉल करने का सख्त आदेश दिया है। प्रधानमंत्री ने गांवों में घर घर कोरोना टेस्टिंग और सर्विलांस पर जोर दिया है। प्रधानमंत्री ने उच्च संक्रमण वाले क्षेत्रों में भी टेस्टिंग बढ़ाने की जरूरत बताई है। इसके साथ ही उन्होंने अधिकारियों से कहा कि वैक्सीनेशन की प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए राज्य सरकार के साथ मिलकर काम करें।
है।
अगली बड़ी खबर, कोरोना के बीच बिहार में पांव पसारने लगा है ब्लैक फंगस, अब तक मिले 20 से अधिक मरीज। जी हाँ, कोरोना संकट के बीच म्यूकर माइकोसिस यानी ब्लैक फंगस ने चिंता और बढ़ा दी है। पटना सहित पूरे बिहार में अब तक कुल 20 से अधिक मरीज सामने आए हैं। इनमें शहर के आईजीआईएमएस में तीन, एम्स में पाँच व बेली रोड व पाटलिपुत्र स्थित दो निजी अस्पतालों में दो दो मरीजों का इलाज चल रहा है। यहां तक कि एक पैथोलॉजी डॉक्टर के पिता जो कोरोना से ठीक हो चुके थे, लेकिन बाद में म्यूकर माइकोसिस बीमारी से उनकी मौत हो गई है। विशेषज्ञों के अनुसार नमी के जरिए ब्लैक फंगस ज्यादा पनपता है। हैवी स्टेरॉयड लेने वाले कोरोना मरीज हाई रिस्क पर है। हालांकि अभी इसके इलाज के लिए कोई गाइडलाइन नहीं बनी है। कोरोना मरीजों में म्यूकर माइकोसिस के बढ़ते खतरे के बीच डॉक्टरों का कहना है कि हैवी डोज स्टेरॉयड लेने वाला वह मरीज जो हफ्ते भर आईसीयू में इलाज कराकर घर लौटे हैं, उन्हें ज़्यादा सतर्क रहने की जरूरत है। इन मरीजों के नाक में दिक्कत और सांस फूलने की शिकायत पर एएनटी विशेषज्ञ या चेस्ट रोग विशेषज्ञ से सलाह ले सकते हैं। मंदिर दे रहा है जीवन दान, जरूरतमंदों को मिलेगी निःशुल्क ऑक्सीजन सिलेंडर की सेवा। जी हाँ, बिहार में भले ही कोरोना संक्रमण की रफ्तार में कमी आई हो, मगर गांव, छोटे शहर में मरीजों की स्थिति में सुधार नहीं हुआ है। समस्तीपुर शहर की एक पंजाबी कॉलोनी स्थित श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर ट्रस्ट द्वारा निःशुल्क ऑक्सीजन सिलेंडर सेवा का शुभारंभ किया गया है। इसको लेकर मंदिर ट्रस्ट ने हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है। जरूरतमंद लोग राकेश तनेजा जिन number double nine three one double zero four three seven three, Sanjay Pahwa जिनका number nine eight five two nine five two six seven, Vinod Taneja seven nine seven nine zero six six five double eight three, Sumit Guliani जिनका number seven nine seven nine eight four double five three five, इन नंबर पर संपर्क करके निःशुल्क ऑक्सीजन सिलेंडर की सेवा ले सकते हैं। बड़ी खबर, बिहार के युवाओं के लिए अवसर, शरद विवेक सागर का डेक्सटेरिटी ग्लोबल इस साल भी 1000 युवाओं को देगा इंटर्नशिप ट्रेनिंग का मौका, 25 मई तक करे अप्लाई। जी हाँ, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित और फोर्ब्स की सूची में शामिल बिहार के लाल शरद विवेक सागर की संस्था डेक्सटेरिटी ग्लोबल ने 1000 इंटर्नशिप प्रोग्राम का दूसरा संस्करण लॉन्च किया है। अप्रैल 2020 में कोविड संकट के दौरान 1000 इंटर्नशिप कार्यक्रम को शुरू किया गया था। यह युवाओं को इंटर्नशिप और करियर में प्रशिक्षण प्रदान करता है। अब यह डेक्सटेरिटी ग्लोबल के यंग प्रोफेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम के रूप में विकसित हुआ है।
आपके
जानकारी के लिए बता दें कि इस इंटर्नशिप की अवधि छह सप्ताह है। एक जून से पंद्रह जुलाई तक कोई आवेदन शुल्क या कार्यक्रम शुल्क नहीं है। 16 से 26 वर्ष के आयु के सभी भारतीय नागरिक आवेदन कर सकते हैं और वे किसी भी विषय में स्कूल, कॉलेज छात्र या स्नातक हो सकते हैं। आवेदन W W dot one triple zero internship dot O R G पर 25 मई तक आवेदन कर सकते हैं। और अंत की बड़ी खबर, पुराने एंबुलेंस पर नया स्टिकर लगाकर मंत्री अश्विनी चौबे ने किया उद्घाटन, तेजस्वी और कांग्रेस विधायक ने बोला हमला। जी हां, पुराने एंबुलेंस पर नया स्टिकर लगाकर केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे द्वारा उद्घाटन किए जाने के मामले पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने हमला बोला है। तेजस्वी ने कहा कि अश्विनी चौबे सिर्फ एंबुलेंस का उद्घाटन करने के लिए बक्सर आते हैं। वहीं सदर कांग्रेस विधायक संजय तिवारी उर्फ मुन्ना तिवारी ने भी हमला बोलते हुए कहा कि नई बोतल में पुरानी शराब भरने का मंत्री जी का पुरानी आदत है। एक और जहां पूरा देश कोरोना संकट के दौर से गुजर रहा है, कोरोना के संक्रमण से कई लोगों की मौत हो चुकी है, तो वहीं कई अब भी जिंदगी और मौत के बीच जूझ रहे हैं। ऐसे दौर में कुछ जनप्रतिनिधि और अधिकारी इस आपदा की घड़ी में अवसर की तलाश में रहते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि ककोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।